किशी ने क्या खूब कहा है खुद पे भरोशा हो तो खुद पे भरोशा हो तो आप हर मुशी वश्य निकल शकते हैं नमस्कार मित्रो राधे राधे स्वागत है आपका अपना यूटूब चैनल डी एमार राशी फल मैं मित्रो आज हम बात करने जा रहे हैं तोला राशी वाले लोगों की तोला राशी वाले लोगों का शाद दिशंबर दिन शौमबार कैशा रहने वाला है मित्रो आज हम इस वीडियो में आज तोला राशी वाले लोगों का परिवारिक जीवन कैशा रहेगा और उनका प्यार शंबंद कैशा चलेगा विजनिस वेपार कैशा चलेगा मित्रो आज हम इस वीडियो में आज का शंपूर राशी फल बताएंगे और मित्रो आपकी भी तुला राशी है तो वीडियो को फूरा देखें मित्रो आज शौमबार है भोले शंकर वगवान का दिन है घर में रहकर भोले शंकर वगवान की पूजा अरचना करें मित्रो और कमेंट में जै भोले शंकर वगवान लिखें भोले शंकर वगवान आपकी शवी मनुकामना पूरी करेंगे मित्रो और लाइक करें और हमारे चैनल पर पहली वार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और गंटी को प्रक्स कर दें ताकि हमारी वीडियो सभी आप तक सबसे पहले पहुँचे मित्रो अब बात करते हैं आज की चाड़ के निते ग्यान के वारे में आज चाड़ की जी कहते हैं कि धन को ब्यक्ते से बुरे समय में एक सच्चे और अच्छे मिस्तर की भूमिका निवाता है इसलिए धन इसानों सो जीवन के में एक खास महत होता है लेकिन चाड़ की जी का ये कहना था कि मा लच्छमी जी का सोभाव बहुत चंचल होता है ब्यक्ते अगर गलत सोभाव का होता है और गलत आचड़ होते हैं तो लच्छमी जी कुट कुट के अगुड से दूर रहती हैं और लच्छमी जी उस ब्यक्ते सका साथ छोड़ देती हैं चारिकी जी के अनुसार लच्छमी जी को प्रिशन करने के लिए व्यक्त हमेशा अच्छे काम करते रहना चाहिए और साथ ही धर्म कर्म के कामों में सब अपना योगदान देना चाहिए अपनी रुचे रुचे लेनी चाहिए मानव कल्यान के बारे में जो ब्यक्त प्रशाशित रहता है लच्छमी जी उस पर अपना आशीर बनायद बनाई रखती है मित्रो यही था आज की चाले की नीती का ग्यान पशंद आया हो तो एक लाइक जरूर करें अब बात करते हैं आज की पाचंग के बारे में आज का पाचंग साथ दिशंबर दिन शौंबार है तिथी है शप्त में नच्छत्र चल लाहा है मगा रितु चल लाहा है शरद रितू पच्छ चल लाहा है क्रिश्न पच्छ आज शूरे ओद होगा छे बज़ कर 28 मिनट पर और शूरे आस तो होगा पांच बज़ कर 34 मिनट पर आज का शुब शमै आठ बज़ कर 13 मिनट से दस बज़ कर 26 मिनट तक आज का अशुब शमै ग्यारे बज़ कर 36 मिनट से एक बज़ कर 14 मिनट तक आज तुला राशी वाले लोगों की भागिशाली शंक्या नौ है और भागिशाली दिशा पश्चिम है और भागिशाली रंग हरा है मित्रो अब बात करते हैं आज के शंपूर राशी फल के बारे में राशी विवशाइक छित्र में सफल होने की इच्छा से आपको सकारात्मक बढ़ाम मिलेंगे आपनी उर्चा को इस थर उचा रखें वा अपनी कमपनी की हर तरह से मदद करते रहें इससे आपको शफलता जरूर मिलेगी अगर आप पैशे से प्रमंद आपको शंबंद है तो सफलता जरूर मिलेगी क्योंके आप अपने काम को कोई गलती नहीं करोगे प्रेम शंबंद भावनात्मक रिष्टे बरावरी के लेंदेंशे चलते हैं तो लाराशी वाले लोग बहुत ही रिष्टे में उलचे रहते हैं इसलिए कभी कभी इनके रिष्टों को गलत भी समझ लिया जाता है और आकरसित होने में प्रेरित होते हैं क्योंके आप विप्रीत लिंग के प्रते आकरशड करते हैं इसलिए मिठुन तुला ये तथा कुम्ब राशी वाले आपके अच्छे शाती शावित हो शकते हैं स्वास्थ सावदार रहें यह वो समय चल रहा है जिसके आपके हाथ से दुरगटना घट सकती है वाहन समय चलाते नुकीले यंत्रों का इस्तिमाल करते समय आपको वेहद सावदानी होगी मित्रों यही था आज की राशी का राशी फल पशंद आया हो तो एक लाइक करें शेयर करें शब्सक्राइब करें आल पर शिलेक्ट कर लें ताके हमारी वीडियो आप तक शब्से पहले पहुचें